Hello everyone, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए स्वेटर का ब्यूटीफुल पैटर्न लेके आई हूँ। ये बुनना बहुत इजी है। ये लेडीज़, किड्स, जेंट्स सबकी स्वेटर में डाला जाने वाला पैटर्न है। ये ट्वेल्व रो पैटर्न है। अब मैं इसको बुनना स्टार्ट करती हूँ। ये मैंने पैटर्न का एक छोटा सा बेस बना लिया है। तो इसमें मैंने बॉर्डर के ऊपर पाँच सिलाई फाइव रो सिंपल लगाई हुई है। ये पैटर्न सिक्स रो में डालना है। तो ये सभी सिंपल ही सिलाई थी, तो इसको मैंने पहले ही लगा लिया है। तो अब ये पैटर्न सिक्स रो में पड़ेगा। ये सिक्स रो है और ये फ्रंट साइड है। तो ये सिंपल सिलाई, ये जो बैक साइड है, बैक साइड से हम गिनेंगे। तो पहले बैक साइड वाली सिलाई, फिर इसके ऊपर चार सिलाई और लगानी है, फ्रंट और बैक, फिर इस करके पांच सिलाई हो गई है। ये सिक्स रो है। तो पहला फंदा इसको स्किप कर लिया। अब आगे ये जो फंदा है इसको सिलाई से ऐसे निकाल देना है और इसके चार धागे ऐसे निकालने हैं। वन, टू, थ्री और ये फोर। इसके फोर धागे हमने निकाल दिए हैं। अब ये जो फंदा है नीचे, इसको ऐसे सिलाई के ऊपर ले लेना है और इन धागों को भी और सिलाई बैक साइड को निकालनी है। फिर इन सभी से एक फंदा निकालना है। ऐसे एक फंदा निकाल लिया है। इसको लूज नहीं रखना है और ज़्यादा टाइट भी नहीं रखना है। फिर आगे के तीन फंदे सीधे बुनने हैं। एक, दो और ये तीन। अब आगे ये तीन फंदे हमने सिंपल बुने हैं। अब आगे वाला फंदा इसको छोड़ देना है सिलाई से और इसके भी चार धागे निकालने हैं। वन, टू, थ्री और ये फोर। अब फंदे को ऐसे सिलाई के ऊपर ले लेना है और बैक साइड को ले जाना है और ये धागे सिलाई के ऊपर लेके इन सभी को बुन लेना है और इनसे एक फंदा निकाल लेना है। ऐसे जो फंदा था नीचे इसमें एक फंदा निकाल लिया। अब आगे तीन फंदे सीधे बुनने हैं। एक, दो और ये तीन। आगे भी ये जो फंदा है इसको सिलाई से ऐसे निकाल देना है और इसके चार धागे निकालने हैं। वन, टू, थ्री, और ये फोर। और ये जो फंदा है इसको सिलाई के ऊपर ले लेना है। ये जो सिंपल सिलाई हमने पाँच लगाई थी, फाइव रो सिंपल लगाई थी, लेकिन जो धागे निकाल रहे हैं सिर्फ फोर रो के निकाल रहे हैं और जो फाइव रो फिफ्थ रो थी उसका फंदा हम सिलाई के ऊपर ले रहे हैं। ये इसमें ऐसा नहीं करना है कि ये फाइव रो सिंपल लगाई है तो फाइव धागे ही इसके निकालने हैं। तो ऐसे सिलाई के ऊपर लेके इनको बुन लेना है। आगे के तीन फंदे सिंपल बुनने हैं। आगे भी ये फंदा है, इसको निकाल देना और इसके चार धागे हमने एक, दो, तीन और ये चार। और ये जो फंदा है इसको ऐसे सिलाई के ऊपर ले लेना है। ऐसे एक फंदा निकाल लिया और ये लास्ट वाला फंदा इसको भी बुन लिया। ये ट्वेल्व रो पैटर्न है तो सिक्स रो इसमें पड़ गई है। अब ये सेवेंथ रो बैक साइड, तो बैक साइड वाली सिलाई चली है। फिर इसके ऊपर मैंने फोर रो और लगानी है, यानी जो ट्वेल्व रो आएगी उसमें पैटर्न डालना है। तो मैं ये लगा लेती हूँ, फिर आपको बताऊंगी आगे पैटर्न कैसे डालना है। ये नीचे वाला पैटर्न सिक्स रो वाला था, अब इसके ऊपर मैंने फाइव रो सिंपल लगा ली है। अब जो सिक्स रो आएगी इसके ऊपर पैटर्न डालना है, लेकिन ये पूरा पैटर्न है ट्वेल्व रो का है। तो सिक्स रो वाला ये वाला पैटर्न है और ये सिक्स रो वाला ये है। तो ट्वेल्व रो में अब मैं बताऊंगी कि इसको कैसे डालना है। तो पहला फंदा इसको स्किप कर लिया। अब आगे दो फंदे सीधे बुनने हैं। अब आगे जो ये नीचे वाले तीन फंदे थे, तीन फंदों वाला ये जो पैटर्न है, अब इसके जो बीच वाला फंदा है इसको छोड़ना है। अब इसके धागे हमने छोड़ने हैं।
ये नीचे फंदे हमने सिंपल लगाए थे, लेकिन ये अपने आप पैटर्न बन गया है, क्योंकि इसके आसपास जो ये फंदे थे, इनके हमने धागे छोड़े थे और इनको बुना था। अब ये तीन के जो बीच वाला फंदा है, अब इसके धागे छोड़ने हैं। तो इस फंदे को छोड़ दिया और इसके चार फंदे हमने एक, दो, तीन और ये चार। चार धागे छोड़ दिए हैं और जो पांचवा फंदा है, इसको अब सिलाई के ऊपर ऐसे ले लेना है और ये जो धागे हैं, इनको भी ऐसे सिलाई के ऊपर लेके इनसे एक फंदा निकालना है। फंदा निकाल लिया और आगे के तीन फंदे हमने अब सीधे बुनने हैं। ये जो नीचे हमने धागा छोड़ा, फंदा छोड़ा था, अब इसको हमने ऊपर वाले पैटर्न में इस फंदे को हमने बीच में लेना है तीन फंदों के। एक, दो और ये तीन। अब आगे भी ये जो नीचे वाले तीन पैटर्न वाले फंदे थे, अब जो बीच वाला फंदा है इसको छोड़ना है। ऐसे छोड़ दिया, अब इसके चार धागे हमने निकालने हैं। एक, दो, तीन और ये चार। सिंपल सिंपल सिलाई तो पाँच थी, फाइव रो सिंपल थी, लेकिन जो फोर रो वाले हमने धागे छोड़े हैं, लेकिन जो फाइव रो वाला फंदा है उसको हमने सिलाई के ऊपर ऐसे ले लेना है। फिर ऐसे इन सबको लेके सिलाई के ऊपर बुन लेना है। एक फंदा निकाल लेना है। इस फंदे को लूज नहीं रखना है, इसको जैसे सिलाई के और फंदे हैं वैसे रखना है। आगे के तीन फंदे सिंपल बुनने हैं, एक, दो और ये तीन। फिर आगे भी जो नीचे वाला फंदा छोड़ा था इसके धागे छोड़े थे, अब ये वाला फंदा जो है इन तीन फंदों के बीच में आ गया है। और जो ये नीचे वाले तीन फंदे थे सिंपल, अब जो बीच वाला फंदा है अब इसके धागे छोड़ने हैं। एक, दो और ये तीन और ये चार। धागे सिर्फ चार ही छोड़ने हैं और सिंपल सिलाई पाँच है। जो छेवीं सिलाई है उसमें पैटर्न पड़ रहा है। पैटर्न बहुत ईजी है क्योंकि सिक्स रो में सिर्फ एक सिलाई में पड़ रहा है जाके पैटर्न। ऐसे ही फंदा निकाल लिया और जो लास्ट में जितने फंदे बचते हैं इनको सीधा ही बुनना है। एज वाले फंदे के साथ एक या दो जो भी फंदे हैं उनको सीधा ही बुनना है। तो पैटर्न अब निकल गया है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा बुना हुआ पैटर्न पसंद आ रहा है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। Thank you.